चलो इस ठंड के मौसम में एक बार छत का पूरा टूर कर लेते हैं। और मैंने आपको पूरा सब कुछ शेयर किया था कि पहले बगिया बिल्कुल उजड़ गई थी और मैंने ये कुछ कुछ बुआई की थी जो उगाई है। तो मेथी है, पालक है, धनिया है, तो बहुत बढ़िया तो नहीं उगी है, लेकिन मुझे पता है जैसे ये ग्रोथ लेगी ये अच्छी हो जाएगी। धनिया बिल्कुल ही कम उगा है, लेकिन छः से सात दिन में धनिया भी पूरा हो जाना चाहिए। मैं सारा अपडेट दिखाऊंगी। और ये मैंने कुछ और भी बुआई कर दी है जो ये मोटे कपड़े से ढकी है। और ये तीन वही <laughs> ग्रो बैग हैं जिनका कि मैंने ट्रीटमेंट करके और पालक सुधारी थी। एक दो बार और हार्वेस्टिंग हो गई और टमाटर खूब फल रहा है। टमाटर ज़रूर लगाएं आप। एक प्रश्न आता है कि कुकरा रोग लग गया, पत्ते श्रिंक हो गए, फूल झड़ गए, बहुत सारी समस्याएं आती हैं। तो मैं क्या करती हूँ, देखो मेरी छत पे मैंने काफ़ी कुछ लगा रखा है और मैं बस हर मौसम में लगा के छोड़ती हूँ। कभी बहुत परेशानी होती है, एक दो पेड़ ख़राब होता है तो मैं उस पर उस पर बहुत मलाल भी नहीं करती, उखाड़ के फेंक देती हूँ, दूसरा लगा देती हूँ। और मान लीजिए पाँच सात पेड़ आप लगा रहे हैं तो दो या चार पेड़ तो फल ही जाएंगे। और कोई भी विशेष केयर नहीं, ऐसी बाली बागवानी नहीं है मेरी कि जिसमें मैं पूरे नियम से कि इतने प्रतिशत खाद, इतना नीम ऑयल या ऐसा कुछ भी नहीं, बस मेरी मिट्टी है। हाँ, मैं खाद डालती हूँ, किचन कंपोस्ट भी डालती हूँ, बाहर से बोरी से लेंडी गोबर का खाद भी मंगाती हूँ, पर थोड़ा थोड़ा मिला दिया और पौधे लगा दिए। जो ख़राब हुए वो उठा के हटा दिए, रिप्लेस कर दिए और देखिए उसके बाद अच्छी फसल मिलती है। हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट कभी नहीं आता। और इस अमरूद ने तो बहुत सारे फल दिए और मैंने कभी आपको दिखा भी नहीं पाया। अभी आखिरी दो बचे हैं तो आज मेरी नज़र पड़ी। और ये पुदीना ख़राब हो गया था, तो पुदीना ख़राब हो जाता है अगर उसकी कटिंग ना हो, तो मैंने पूरा काट के फेंक दिया। और ये फिर नए टमाटर जो मैं आपसे कह रही हूँ ना, ये चार पेड़ मैंने और लगाए। इससे पहले भी मैंने एक ड्रम में लगाए, वो और छोटे हैं। तो ये किस्तों में लगाने से क्या होता है कि आपको फल मिलता रहता है। और ये मेरा वो नींबू फूलों से लद गया है। सब कुछ नेचुरली होता है, ऐसा कुछ कैलकुलेटेड कुछ नहीं किया है। अब मेरा ये पेड़ पुराना है तो अच्छा फलने लगा है, लेकिन जितने ये फूल लदे हैं उतने फल नहीं आएंगे, क्योंकि गमले में बीस पच्चीस फल से ज़्यादा नहीं टिकते इतने बड़े पौधे में। और अडेनियम लोग कहते हैं कि समर ब्लूमिंग प्लांट है, मेरे तो ठंड भर से खूब खिल रहे हैं। और ये एक नई सब्जी जो सलाद पत्ता मैंने इसी साल लगाया और बहुत उपयोग नहीं पता है सलाद में कितना खाएंगे, लेकिन ये तो देखिए अच्छे बड़े बड़े पत्ते और भर भर के उतर रहा है।
तो खाया, खाए नहीं खा, बिल्कुल मतलब ख़त्म नहीं हो रहा। इसका कुछ और उपयोग आप लोगों में से किसी को पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताएँ। मैं तो इसे केवल सलाद में काट के खाना ही जानती हूँ। और कुछ तैयारी, क्योंकि मैं जब आई थी तो गार्डन पूरा उजड़ ही चुका था, तो अब इसको फिर से हरा भरा करने में समय तो लगेगा। तो कुछ जगह चेंज की है, कुछ अडेनियम वहाँ से हटा के पानी की टंकी पर रख दिए हैं। कुछ ये पौधे हैं ना, ये सीजनल हैं सब, कलांचो और दूसरे पौधे। तो ये मैं, हमारी जो सरकारी नर्सरी है वहाँ से सौ रुपये के सौ पौधे मिल जाते हैं, तो उसमें से लाई थी पाँच पाँच दस दस करके, तो वो मैंने पैकेट में लगा दिए हैं। और ये महीना भर के अंदर तो बिल्कुल रिपॉटिंग के लिए तैयार हो जाएंगे। और अडेनियम की जगह इसलिए बदल दी है कि टंकी पर खुल के धूप आती है और अडेनियम को धूप चाहिए होती है। एक नज़ारा छत के एक कोने से आप देखें तो कैसा दिखता है, और मुझे लगता है कि अडेनियम ही अडेनियम दिखते हैं। ये अदरक हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है, अब इसका पानी रोक देना चाहिए। हल्दी और अदरक के साथ यही होता है। और ये ब्रोकली खूब हरी भरी है, लेकिन इसमें अभी फूल बनना शुरू नहीं हुआ। ये प्रश्न कई बार आता है लोगों का, तो देखिए मेरा भी फूल नहीं बन रहा है। और इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा अलग से नहीं करना, ये नेचुरली बनेगा, ये टेम्परेचर पर डिपेंड होता है। एक एकमात्र हमारा कद्दू बचा है, वो ऑरेंज वाला। अब मैं सोच रही हूँ इस कद्दू को तोड़ के और बेल को हटा के मिट्टी निकाल लूँगी। ये शिमला मिर्च लगी हैं, ये भी पहली बार लगाई हैं। और ये कुछ कैक्टस, ये अक्सर कैमरे से बाहर रह जाते हैं क्योंकि बाउंड्री बाउंड्री पर रखे हैं, तो कैक्टस की तो बहुत ज़्यादा केयर होती नहीं है। और ये मेरा वो बैंगन का पेड़ जिसमें मैं एक बीज बना रही हूँ, एक फल का। आपको अगर घर में बीज चाहिए तो ऐसे ही कोई भी बैंगन आप, कोई भी फल, पहला फल या अच्छा हेल्दी फल छोड़ दें, उसमें पक जाएगा तो ये फ्रेश बीज बन जाएंगे। और ये ऑर्गेनिक बीज होंगे क्योंकि इस पेड़ में मैंने कोई केमिकल खाद डाला नहीं, और इसके बीज तैयार होंगे तो ये बिल्कुल ऑर्गेनिक सीड बन जाएंगे। जब हम मार्केट से केमिकली ट्रीटेड सीड लाते हैं, उससे पौधा उगाते हैं, फिर उसी का एक फल हम रख लेते हैं, तो ऐसे धीरे धीरे करके बीज बिल्कुल देसी हो जाता है, उसकी प्रजाति बदल जाती है। और मेथी लग रही है, गुलाब खिल रहे हैं, गेंदे खिल रहे हैं जो मैंने उस दिन लगाए थे तो आपको दिखाए थे। और गुलाब के बारे में ज़्यादा कुछ मत पूछिए, मुझे सच में ज़्यादा नहीं आता, मैं बस ले आई हूँ और मैं भी सीख रही हूँ गुलाब के बारे में। खिल रहे हैं अच्छे तो अच्छा लग रहा है। और चूँकि गुलाब बहुत नहीं उगाए तो जब तक अनुभव नहीं होता तो बताऊंगी क्या मैं। मेरा अनुभव सब्जियों को लेके बहुत ज़्यादा है और फ्लोरल को लेके भी थोड़ा बहुत है, लेकिन गुलाब को लेके ज़्यादा नहीं है। मैं पिछले साल भी गुलाब लाई थी, मेरे मर गए, शायद मेरी अज्ञानता ही रही होगी, मुझे कुछ कुछ चीज़ें नहीं पता है।
और गुलाब मैं बढ़ाना नहीं चाहती तो उसका नया क्या मैं सीखूं भी तो तब जब मैं पौधे लगाऊं। तो देखिए छत पूरी भर रही है और अब जो मैंने पैकेट में पौधे लगा दिए हैं और कुछ पौधे और लगाना है, उसके लिए मेरे पास गमले नहीं हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि ये वाइट वाले ग्रो बैग खाली कर देती हूँ। इनमें पहले हल्दी लगी थी और हल्दी को अब हार्वेस्ट किया जा सकता है, पौधे सूख गए। ऐसे मैं चाहूँ तो इन्हें ऐसे ही अगले साल के लिए छोड़ दूँ तो ये अगले साल फिर उगाएंगे और हल्दी की गांठ और बड़ी हो जाएगी। पर मैं इसे खाली करूँगी क्योंकि मुझे ग्रो बैग चाहिए। उस पर मैं एक पूरा वीडियो बनाऊंगी और आपको दिखा दूंगी पूरा कि कैसे कितनी हल्दी निकल रही है और मैंने कैसे लगाया था वो सब भी बता दूंगी। तो अभी जो उस दिन मैं सीजनल लाई थी जो डायंथस वगैरह, वो सब देखिए बहुत अच्छे से ब्लूमिंग शुरू हो गए हैं। तो सीजनल लगाने का ये समय है, आप अभी भी नहीं लगा पाए हैं तो समय है, आप अभी बहुत सारे सीजनल लगा सकते हैं और बगीचे को फूलों से भर सकते हैं। और सब्जियों में भी आप पत्ता गोभी, फूल गोभी और इनकी अगर तैयार पौध मिल जाती है तो लगा सकते हैं, मटर लगा सकते हैं और मेथी, पालक, धनिया तो लगा ही सकते हैं। और अडेनियम तो आप हाँ, इन दिनों नहीं लगा सकते क्योंकि वो डॉर्मेंसी में चला जाता है। और टमाटर के लिए मैं आपसे कहूँगी कि आप ज़रूर लगा लें, अभी आप लगाएंगे तो आपको ये गर्मी तक फल दे देगा। और जिनके टमाटर पक नहीं रहे उनके लिए भी बताऊं, अगर ठंड आपके यहाँ बहुत पड़ रही है तो टमाटर देर से पकता है। बहुत भर भर के पानी न दें और उसकी अगर गमले में है तो ऐसी जगह रखें कि सनलाइट कंडीशन अच्छी, उस पर खूब सारी सनलाइट आए। तो तीन चार चीज़ों का ध्यान रखें कि जो भी फल लगा रहे हैं, सब्जी लगा रहे हैं, वो किश्तों में लगाएं। जैसे कि मेरा एक टब में बहुत छोटे टमाटर हैं, दूसरे में थोड़े से हल्के बड़े हैं और तीसरे ये जो है ना ये फ्रूटिंग दे रहे हैं। अब जल्दी ही किसी दिन हार्वेस्टिंग का वीडियो बनाती हूँ और कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।